कोरोना वायरस से निपटने के लिए DRDO द्वारा 2डीजी दवा तैयार की गई है। कोरोना मरीजों के इलाज के लिए 2डीजी की दस हज़ार डोज का पहला बैच अगले हफ्ते की शुरुआत में लॉन्च किया जाएगा। ये जानकारी DRDO के अधिकारियों ने दी। अधिकारियों ने कहा कि भविष्य में दवा के इस्तेमाल के लिए उत्पादन में तेजी लाने का काम किया जा रहा है। हैदराबाद के अलावा अन्य केंद्रों पर 2डीजी का बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया जा रहा है। इस दवा के बारे में बताते हुए DRDO के एक अधिकारी ने बताया कि ये दवा कोरोना मरीजों को रिकवर होने में और ऑक्सीजन पर उनकी निर्भरता को कम करती है। यानी इसे लेने के बाद कोरोना मरीज वायरस से जीतने में कम समय ले रहे हैं, सही जल्दी हो रहे हैं। दूसरी तरफ उन्हें ऑक्सीजन की भी कम ही ज़रूरत पड़ रही है। फिलहाल दस हज़ार का पहला डोज लॉन्च किया जा रहा है। भविष्य में इसके उत्पादन को बढ़ाने पर भी जोर दिया जाएगा। टू डीजी दवा को DRDO के परमाणु चिकित्सा और संबंध विज्ञान संस्थान यानी आईएनएमएएस ने हैदराबाद स्थित डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज में तैयार किया है। DRDO ने बताया, इसे बेहद आसानी से उत्पादित किया जा सकता है, इसलिए देश भर में जल्दी ही आसानी से उपलब्ध भी हो जाएगी, क्योंकि इसमें बेहद जेनरिक मॉलिक्यूल्स और ग्लूकोज जैसा ही है। भारत सरकार द्वारा जारी स्टेटमेंट के अनुसार टू डीजी दवा एक पाउच में पाउडर की फॉर्म में आती है, जिसे पानी में घोलकर आसानी से पिया जा सकता है। ये वायरस से प्रभावित सेल्स में जाकर जम जाती है और वायरस के सिंथेसिस और एनर्जी प्रोडक्शन को रोककर वायरस को बढ़ने में रोक देती है। वैज्ञानिकों के मुताबिक जब कोई वायरस शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है तो मानव कोशिकाओं को धोखा देकर अपनी प्रतिक्रिया बनाता है। साफ शब्दों में कहा जाए तो अपनी संख्या बढ़ाता है। इसके लिए कोशिकाओं से बड़ी मात्रा में प्रोटीन लेता है। DRDO द्वारा तैयार की गई दवा एक सूडो ग्लूकोज है जो इसकी क्षमता को बढ़ने से रोकती है। बता दें कि अप्रैल 2020 में महामारी की पहली लहर के दौरान आईएनएमएएस और DRDO के वैज्ञानिकों ने प्रयोगशाला परीक्षण किए थे। इस दौरान उन्होंने पाया कि ये दवा कोरोना वायरस के खिलाफ प्रभावी ढंग से काम करती है और वायरस को बढ़ने से रोकती है। मई 2020 में कोरोना मरीजों में टू डीजी के दूसरे चरण का परीक्षण की अनुमति दे दी गई। मई से अक्टूबर 2020 के दौरान किए गए दूसरे चरण के परीक्षणों में दवा सुरक्षित पाई गई और इसकी रिकवरी में महत्वपूर्ण सुधार दिखाया गया। फेज टू में 110 मरीजों का ट्रायल किया गया। सफल परिणामों के आधार पर डीसीजीआई ने नवंबर 2020 में तीसरे चरण के परीक्षण की अनुमति दी। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु के 27 अस्पतालों में दिसंबर 2020 से मार्च 2021 के बीच 220 मरीजों पर फेज थ्री का क्लिनिकल ट्रायल किया गया। तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल के विस्तृत आंकड़े डीसीजीआई को पेश किए गए। मरीजों के लक्षणों में काफ़ी अधिक अनुपात में सुधार देखा गया। इसी तरह का रुझान पैंसठ साल से अधिक उम्र के मरीजों में भी देखा गया। इसके बाद डीसीजीआई ने DRDO द्वारा तैयार की गई टू डीजी दवा को कोरोना मरीजों के इलाज के लिए मंजूरी दे दी।